सबसे पहले आप सभी फौजी भाइयों को जय हिंद, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, मैं आशा करता हूं। दोस्तों आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो है इंडियन आर्मी पोर्टर की भर्ती, हिमाचल हिल पोर्टर कंपनी की भर्ती है। दोस्तों दोस्तों आज हम बताएंगे भर्ती किस डेट को आने वाली है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, सारी चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा, बताऊंगा, अच्छे तरीके से समझाऊंगा, एक एक पॉइंट समझाऊंगा। आप लोगों को बस क्या करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना। और भी अगर अदर जानकारी लेना है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां पे आप लोगों को सारी चीजें पता चल जाएगा। जो भी वीडियो बनाता हूं, जो भी new update आता है, मैं वहां पे डाल देता हूं, पोस्ट कर देता हूं। दोस्तों दोस्तों आज बात करते हैं हिमाचल हिल पोर्टर के लिए। जो लोग बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे, काफी ज्यादा डिप्रेशन में चले गए थे, मेरा एज नहीं है तो मैं क्या करूंगा, कैसे जाऊंगा इंडियन आर्मी में, भले ही मैं छह महीने के लिए जाऊं, चार साल के लिए जाऊं, लेकिन मैं जाऊं इंडियन आर्मी में, जाना मैं बेहद बहुत ज्यादा जरूरी है। कुछ लोग यही सोचते हैं दोस्तों, वो इस वर्दी को पाने के लिए बहुत ज्यादा परेशान है, बहुत ज्यादा बेतावले हैं। तो आज उन लोगों के लिए हिमाचल हिल पोर्टर की भर्ती आ गई है। आज मैं बताऊंगा इसमें किस डेट को भर्ती कराया जाएगा। इससे पहले आप लोगों को पता है उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में भर्ती हुआ था, कुछ लोग वहां पे नहीं पहुंच पाए थे, जिनको लग रहा था ये फेक न्यूज है, तो कुछ लोग वहां पे नहीं पहुंच पाए और वो आज रो रहे हैं, क्योंकि उनमें जो पहुंच गया था उनकी वैकेंसी हो गई थी, भर्ती हो गई थी, वो लोग ज्यादा रनिंग भी उनसे नहीं कराया गया था, डॉक्यूमेंट सिर्फ चेक कर लिया गया था, इसके बाद उनको घर भेज दिया गया था। इसके बाद बोला गया था तुम्हारे मोबाइल पे कॉल आएगा या ईमेल पे मैसेज कर दिया जाएगा, आपको बुला लिया जाएगा। तो उन लोगों का फाइनल सिलेक्शन हो गया है। दोस्तों इसमें क्या क्या रहता है, आज सारी चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। इसमें क्या रहता है, रिटर्न व्रिटर्न कुछ नहीं होता है दोस्तों। इसमें बस क्या होता है दोस्तों, आप लोगों को मैं बता दूं, वहां बुलाया जाएगा, आप लोगों को शारीरिक मेडिकल चेक किया जाएगा, रनिंग थोड़ी बहुत कराई जाएगी, इसके बाद आप लोगों को भेज दिया जाएगा। कुछ दिन बाद, एक महीने बाद आप लोगों को बुला लिया जाएगा, फाइनल सिलेक्शन हो जाता है दोस्तों। दोस्तों ये वैकेंसी होती कितने दिन की, मैं ये बता दूं, ये सिर्फ सिक्स मंथ के लिए होती है वैकेंसी। छह महीने के बाद अगर आप का काम अच्छा रहा है, व्यवहार अच्छा रहा, अगर आप वहां पे काम अच्छा किए तो आपका एकदम परमानेंट हो जाता है दोस्तों। एक साल के लिए रखेंगे, फिर आपको छुट्टी पे भेज देंगे। इसके बाद जैसे न्यू वैकेंसी आने वाली होती है मई जून में, फिर आपको लोगों को बुला लिया जाता है दोस्तों। ये वैकेंसियां ओनली फॉर गर्मी में होती है, ठंडियों में वैकेंसी नहीं होती है। ये वैकेंसियां हमेशा पहाड़ी क्षेत्रों में होती है, लेह लद्दाख होती है, उत्तराखंड होती है, जम्मू कश्मीर होती है, ऐसे ऐसे जगहों पे वैकेंसियां कराई जाती है। ये दोस्तों ये वैकेंसियां कहीं पे फील्ड एरिया में नहीं कराई जाती है। तो सारी चीजें मैं आज आप लोगों को समझाऊंगा। यहाँ पे देखिएगा, are army Himachal hill porter Bharti, Himachal hill porter company, Himachal hill porter company लो आ गई 2024 की बड़ी भर्ती।
अब वर्दी दूर नहीं लो आ गई, ठीक है ना। अपना डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेना। डॉक्यूमेंट्स इसमें क्या क्या लगेगा दोस्तों, मैं सारी चीजें मैं बता दूं। पहले बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स पे। तो डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा दोस्तों, आपका पांच पास हो या आठ पास हो या हाई स्कूल हो, टेन प्लस टू हो चलेगा। आप आठ पास हो, पांच पास हो या हाई स्कूल पास हो, बस ज्यादा नहीं चाहिए इसमें, ठीक है ना। इतना पास हो तो वो डॉक्यूमेंट्स लगेगा। हाई स्कूल का हो लगा सकते हैं, आठ का हो या पांच का हो लगा सकते हैं। इसके बाद आय जात निवास आपका लगेगा। विवाहित अविवाहित नहीं लगता है दोस्तों इसमें। आय जात निवास मूल प्रमाण पत्र लगेगा जो प्रधान के द्वारा प्रमाणित किया जाता है कि मैं भली भांति से आप लोगों को पहचानता हूँ, आप इस जगह के मूल निवासी हैं दोस्तों। और पुलिस वेरिफिकेशन लगेगा। तीसरी बात दोस्तों, इसमें लगेगा बैंक पासबुक जो लगता है वो या तो पंजाब नेशनल बैंक का होना चाहिए या एसबीआई का होना चाहिए, अन्यथा और कोई बैंक का नहीं लिया जाएगा दोस्तों। इसकी जो मासिक सैलरी होती है दोस्तों, मासिक सैलरी इसकी एक महीने की तीस हजार रुपए होती है। और आगे बाकी आपका ड्यूटी कहाँ लगता है वहां का अलाउंसमेंट वगैरह बढ़ता रहता है दोस्तों। इसमें काम क्या कराया जाता है, इसमें काम वगैरह कराया जाता है दोस्तों, आर्मी वालों का हेल्प कराया जाता है। हेल्प का मतलब आप समझ सकते हैं, जैसे कोई बंकर वगैरह बन रहे हैं या कहीं पे सामान पहुंचाना है या कहीं ऊंची पहाड़ियों पे खाना पहुंचाना है, ठीक है ना, जहां पे बनाने की संभावना नहीं होती वहां पे खाना वगैरह पहुंचाना रहता है, तो ये काम आप लोगों से करवाया जाता है। साथ साथ आर्मी भी आपके साथ रहती है, प्लाटून कमांडर रहता है, वो आपको बताता है, ले जाता है कि ऐसे ऐसे इस प्रकार आपको काम कराया जाता है दोस्तों। रही बात इसमें ट्रेनिंग की, तो ट्रेनिंग बस वही आपका काम है, उसी प्रकार आप उसी में ढाल दिया जाता है। बाकी इसमें बंदूक वगैरह कोई चलाना नहीं सिखाता है दोस्तों। हाँ, जबकि आप परमानेंट हो जाते हैं तो आप लोगों को ट्रेनिंग बाकायदा दिया जाता है। इस प्रकार कहीं कुछ जरूरत पड़ गई तो आप इसमें चला सके बंदूक। रहेगी बात वर्दी की, तो वर्दी आप लोगों को दिया जाता है, प्रोवाइड किया जाता है, कोई अलग से वर्दी नहीं होती, वही सेम वर्दी होती है इंडियन आर्मी के जैसी। आपकी मर्जी हो तो पहन सकते हैं, नहीं मर्जी है तो आप अपने बेसिस में काम कर सकते हैं। जो वर्दी लेके गए हैं उसको पहन सकते हैं, जो कपड़े लेके गए हैं उसमें पहन सकते हैं। इसमें कोई रहता इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपको वर्दी पहन के ही काम कराया जा सकता है दोस्तों। इसमें काम जैसे पहाड़ियों पर बर्फ वगैरह जम जाता है तो आर्मी पोर्टर, इंडियन आर्मी वाले बर्फ वगैरह को साफ करते हैं, रास्ते बनाते हैं, जो भी कुछ काम होता है तो काम में एकदम सहयोग किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने सारी चीजें बता दिया। अब भर्ती कब आने वाली है दोस्तों, मई हो गया, हो रहा था कि अप्रैल में भर्ती आ जाएगी, लेकिन अप्रैल में भर्ती थी हिमाचल हिल पोर्टर की, लेकिन उस जगह के जो पहाड़ी क्षेत्र के आदमी थे, जैसे कि उत्तराखंड के हो गए, जम्मू के हो गए, हिमाचल के हो गए, उन्हीं लोगों को बुलाया गया, उन्हीं लोगों की भर्ती कराएगी। बाकी जो फील्ड एरिया से बच्चे आते हैं उनको नहीं उसमें बुलाया गया। लेकिन अब जो मई या जून में भर्ती दोस्तों, अभी डेट निर्धारित नहीं किया गया है, लास्ट मई या फर्स्ट जून तक वैकेंसी करा दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। मैंने यूट्यूब मैंने टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, वहां पे जाके देख लेना, सारा डॉक्यूमेंट्स पड़ा उसमें पढ़ लेना कि किस डेट को भर्ती कराई जाएगी। दोस्तों दोस्तों शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है, मई लास्ट या जून फर्स्ट में आपकी वैकेंसी कराई जाएगी दोस्तों। दोस्तों पूरी बात मैंने बता दिया, काम के बारे में बता दिया और मैंने बता दिया कि क्या क्या कराया जाएगा इसमें, काम के बारे में बता दिया, डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दिया। पंजाब नेशनल बैंक या एसबीआई का आप लोगों का क्या चाहिए, पासबुक चाहिए, अन्यथा कोई बैंक का नहीं चाहिए। हाई स्कूल पांच पढ़े हो तो आप इसमें जा सकते हैं दोस्तों। और इसमें रनिंग कोई मायने नहीं रखता, पेपर कोई नहीं मायने नहीं रखता, इसमें इसमें इंटरव्यू वगैरह होता है, बाकी और कुछ भी नहीं होता दोस्तों। और भी अगर आपको कुछ देखना है अन्य वैकेंसी के बारे में तो मैंने वीडियो बनाया है, इसमें जाके देख सकते हैं, जैसे कि मेरा चैनल है यहाँ पे जाके देख सकते हैं, ठीक है ना। आज मैंने बनाया है कि आर्मी वाले फिजिकल, और इधर देख सकते हैं जो भी आप जाना चाहते हैं इंडियन आर्मी में, आपका सपना है तो आपकी एज अगर ज़्यादा हो गई है अट्ठारह से तिरपन साल के बीच में है तो आप जा सकते हैं। मैंने परसों एक वीडियो डाला था, यहाँ पे आप लोग जाके देख सकते हैं। इसमें देखिए, अरे यार सॉरी दोस्तों, बीच में लाइट चली गई तो मैं आप लोगों को नहीं बता पाया, लेकिन मेरे चैनल पे, इसी चैनल पे आप लोग जाके सर्च कर सकते हैं। बिना पढ़े लिखे हुए, आप बिना रनिंग किए अगर पांच क्लास पाठ हैं तो आप आर्मी में जा सकते हैं। ग्रुप सी की वैकेंसी आई है, वो भी टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगा। मैंने पीडीएफ सेंड कर दिया, फॉर्म भी सेंड कर दिया, फॉर्म का कोई एक रुपए नहीं लगेगा, वहां पे आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों। तो सारी बातें मैंने बता दिया। वीडियो कैसी लगी, वीडियो अगर अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड में शेयर करना, अपने दोस्तों को शेयर करना और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करना, अच्छे कमेंट करना दोस्तों, क्योंकि मैंने हमेशा वही वैकेंसी लाता हूं जो ऑफलाइन वैकेंसी आती है और जिनकी एज कम रहती है दोस्तों। एज जिनकी ज़्यादा रहे, जैसे 18 से 25 साल, 30 साल, 40 साल के हो गए, वो भी आर्मी में जाना चाहते हैं, एक्स सर्विसमैन वाले हैं वो भी आर्मी में जाना चाहते हैं, तो मैं उनके लिए वैकेंसी लाता हूं, उनको बताता हूं दोस्तों। तो वैकेंसी आप लोगों को बहुत प्यारी लगी हो, बहुत अच्छी लगी हो तो और मिलते हैं फिर कल के वीडियो में, जो भी आती है, जो भी वैकेंसी आती है तो मैं आप लोगों को बताऊंगा। तब तक के लिए चलता हूं, फिर मिलेंगे कभी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से तैयारी करना।